गुड नून बच्चे। बच्चों, हम क्या लिखना सीख रहे हैं इंग्लिश में? लेटर्स, अल्फ़ाबेट्स, है ना? ई, कौन सा लेटर सीख रहे हैं हम? ई। ई फॉर एल्बो। मैंने आपको लाइव क्लास में बताया था एल्बो क्या होती है। हमारे बाजू की ये वाली जो कोनी होती है इसको हम एल्बो कहते हैं, ठीक है। E for engine, E for example. जब हम किसी की एग्जाम्पल लेते हैं ना, वो क्या हो गया? ई फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। ई फॉर आइस, आइस हमारी क्या है? Parts of body. Ears, ears क्या है? Parts of body. हम सबके पास आइस और एयर्स है ना, टू आइस है, टू एयर्स हैं। फिर ई फॉर एग, एग क्या हो गया? अंडा, जिसके बीच से हैन का बेबी निकलता है, है ना, चिक चिक निकलता है जो, उसको हम एग बोलते हैं। किस में से निकलेगा वो? एग से, ठीक है। ई फॉर एलिफेंट, एलिफेंट क्या हो गया? हाथी। कितना मोटा हाथी होता है ना, देखा आप सबने, मोटा होता है वो। तो अब हम इसकी लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। E for elbow, E for elbow, E for elbow, E for elbow, E for engine, E for engine, E for engine, E for engine, E for eyes, E for eyes. Eyes क्या होगी? आंखें। हमारे पास कितनी आंखें हैं? टू, दो आंखें हैं ना। ई फॉर एयर्स, एयर्स क्या हो गए? कान, जिनको हम कान बोलते हैं, उनको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? एयर्स, ठीक है। कैसे लिखेंगे हम इसको? वन डालेंगे, एक डैश डालेंगे, फिर एक डैश सेंटर में और एक फिर एक डैश हम लास्ट में डालेंगे एंड में, ठीक है। क्या बन जाएगा? E. E for elephant, E for elephant, E for elephant, E for egg, E for egg, E for example, E for example, E for eleven, E for eleven, ठीक है। आप बच्चों ने भी ऐसे ही लिखना है, सुंदर सुंदर करके लिखना है आपने, ठीक है। और गलती नहीं करनी है, पेंसिल अच्छे से शार्प कर लेनी है, फिर लिखना है, ठीक है। Okay class, thank you.